नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। पिछले अंक में हमने चर्चा किया प्रेम विवाह हृदय रेखा से कैसे पता चलता है, उसके विषय में हमने बताया, आप पिछले अंक में देख सकते हैं। अन्य संभावना, अन्य जो प्रबल संभावना है उसके विषय में आज थोड़ी चर्चा करेंगे। दूसरा स्थान होता है हमारा ये यहाँ, यहाँ हमारा विवाह रेखा होता है। विवाह रेखा को भी देखकर ये अनुमान लगाया जा सकता है क्या जातक का प्रेम विवाह होगा, होगा तो क्या सफल होगा। इस विषय में सबसे पहले देखते हैं, अगर आपके हाथों में इस प्रकार से कोई विवाह रेखा है, इस प्रकार से, और एक रेखा नीचे से उस इस प्रकार से इस प्रकार से आके इसको सपोर्ट दे रही है, तो ये इस चीज़ को दिखलाता है कि ऐसे जातक का एक सफल प्रेम विवाह हो सकता है। हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं कि शादी विवाह प्रेम ही होगा, विवाह के बाद भी प्रेम हो सकता है। तो ये इस, तो ये ऐसी जातक ये संभावना बनती है कि ये प्रेम विवाह को दर्शाता है, अगर ये द्विमुखी रेखा आके इस प्रकार से मिल जाए। लेकिन आगे जाके ये रेखा पुनः दो भागों में अगर इस प्रकार से बढ़ जाती थी, ये अच्छा साइन नहीं है। ऐसा होगा कि आपने विवाह तो प्रेम विवाह तो कर लिया, लेकिन वो ज़्यादा दिन तक चलेगी नहीं, आपस में बनेगी नहीं। तो ये हो गई विवाह रेखा पर इस प्रकार से हम जान सकते हैं। अन्य जो क्षेत्र है हमारा गुरु पर्वत, गुरु पर्वत अगर आपका अच्छा है, उन्नत है, उन्नत है माने पुष्ट है, थोड़ा उभार लिया हुआ है, गद्देदार है, और इस पर इस प्रकार से एक क्रॉस बनता है इस प्रकार से, तो ये क्रॉस बनना भी ये दर्शाता है कि ऐसे जातक प्रेम विवाह कर सकते हैं। ऐसे जातक अगर प्रेम विवाह करते हैं तो इनका विवाह काफ़ी सुखद रहता है। नहीं भी करते हैं तो विवाह के बाद इनका प्रेम बहुत अच्छा होता है, इनकी पत्नी के साथ बहुत अच्छा बनाव होता है, काफ़ी सुखद इनकी ज़िंदगी, ये एक अच्छे पति साबित होते हैं। तो ये है हमारी गुरु पर्वत। अगर गुरु पर्वत पर मान लिया इस प्रकार से स्वास्तिक बनता है इस प्रकार से, ये भी ये दर्शाता है कि ऐसे जातक वास्तविक रूप से प्रेम करने वाले होते हैं, ये चीज़ को दर्शाता है। हार्ट लाइन है, मान लीजिए हार्ट लाइन इस प्रकार से आती है गुरु क्षेत्र पर, ये हार्ट लाइन है गुरु क्षेत्र पर दो भागों में आके यहीं पे बढ़ जाए। इसके विषय में पूर्व में चर्चा किए हैं, तो यह भी ये दिखलाता है कि ऐसे जातक प्रेम विवाह कर सकते हैं और इनका प्रेम विवाह सफल भी होता है, घर वाले उस पर राजी भी होते हैं, इनका अच्छे से जीवन व्यतीत होता है। तो ये हो गई गुरु पर्वत की। अन्य जो स्थिति बनती है सूर्य पर्वत, सूर्य पर्वत के नीचे ये जो हमारी हार्ट लाइन है, अगर सूर्य रेखा हमारी इस प्रकार से हो और इस प्रकार से कोई रेखा इसको सपोर्ट कर रही हो, तो यह भी ये दिखलाता है कि ऐसे जातक प्रेम विवाह कर सकते हैं और इनका प्रेम विवाह सफल भी होगा। अन्य संभावना जो बनती है भाग्य रेखा, हमारी जो भाग्य रेखा है, कोई भी रेखा जो बताया है हमने कि शनि पे क्षेत्र पे जाने वाली कोई भी रेखा जो है भाग्य रेखा होती है। मान लीजिए हमारी भाग्य रेखा इस प्रकार से है, अगर चंद्र के क्षेत्र से कोई आके भाग्य में सपोर्ट कर दे तो यह भी ये दर्शाता है कि आपका प्रेम विवाह हो सकता है और ये विवाह सफल भी होगा और काफ़ी सुखद रहेगा। इसकी संभावना को व्यक्त की जा सकती है। नहीं भी होती है तो विवाह के बाद आपका विवाह बहुत सफल होगा, चाहे वो Arrange marriage ही क्यों नहीं हो। ये ये संभावना बनती है। और उसके बाद बनता है संभावना शुक्र पर्वत। ये हमारा जो शुक्र का क्षेत्र है अंगूठे के नीचे और ये हमारे आयु रेखा के बीच में, ये शुक्र पर्वत का क्षेत्र ये दर्शाता है। अगर उन्नत हो, अच्छा हो, मांसल हो, तो विवाह शुभ चिन्ह हो इस पे, तो वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि इनका वैवाहिक जीवन बहुत ही अच्छा बीतेगा, बहुत ही अच्छा रहेगा। अन्य संभावना बनती है ये हमारी जो मस्तिष्क रेखा है, ये हमारी मस्तिष्क रेखा है। बहुत से जातक के हाथ में इस प्रकार से देखने को मिलता है कि मस्तिष्क रेखा और ये आयु रेखा दोनों के बीच में काफ़ी गैप है। ये देखिए, ये इतनी गैप बनती है दोनों के बीच में। ये तो इस प्रकार जो गैप बनते हैं, ऐसे जातक का भी प्रेम विवाह होने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। इसके कारण ये होते हैं, इस, इसकी चर्चा मतलब मस्तिष्क रेखा और आयु रेखा अलग होना या साथ में होना, इसकी चर्चा हम अपने अंक में कर चुके हैं। आप मेरे पिछली वीडियो भी देख सकते हैं, मेरे जो है आराम से आप देखिए, बहुत सारी उसमें जानकारी दी गई। तो ऐसे जातक जो है होते क्या हैं, ऐसे जातक अपने मन के होते हैं। ये आप कि लोगों की कम सुनते हैं, अपने मन की ही सुनते हैं, अपने मन की करते हैं, इसलिए इनकी भी प्रेम विवाह होने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। ऐसे जातक जो है खुद निर्णय लेने वाले होते हैं, अपना डिसीजन खुद लेते हैं। तो आज के अंक में हमने देखा विवाह होने की बहुत सारी संभावना।